साथियों, विगत कुछ दिनों से हम सबको राष्ट्रीय चैनलों में जिस विषय को बहुत गंभीरता के साथ देखते आए, अर्थात जनवरी से जो घटनाक्रम चला है, हमारे देश की पहचान बनाने वाले अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो बेटियां जिन्होंने ओलंपिक से लेकर कॉमनवेल्थ, एशियन गेम्स, इस पर स्वर्णिम हस्ताक्षर करके देश का मान बढ़ाया है, वो सभी देश के जो रत्न है खेल जगत के, उनके साथ जिस प्रकार की घटनाएं हुई और घटना के बाद लोगों ने जिस व्यक्ति विशेष पर आरोप लगाते हुए धरना देने का काम किया, जनवरी में जब ये लोग अपने मांगों को लेकर बैठे, तब भारत सरकार के खेल मंत्रालय द्वारा इसकी जांच के लिए एक कमेटी बनाई गई। उस कमेटी का तो रिपोर्ट नहीं आया, लेकिन पुनः जब लोग पूछने लगे कि क्या हुआ, हमारी प्राथमिकी दर्ज क्यों नहीं हो रही है, तो दिल्ली पुलिस ने कोई भी कार्रवाई करने से इनकार किया। तब सभी लोगों ने, जो पीड़ित पक्ष है, देश के सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया और सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर भारतीय जनता पार्टी के दबंग और व्यभिचारी सांसद, जिनका हत्या से लेकर राहजनी बलात्कार का लंबा फेरिस्त है, बृजभूषण सिंह, उसके खिलाफ शिकायत दर्ज हो पाया। लेकिन इस शिकायत पर भी दिल्ली पुलिस का जो रुख रहा वो हम सबके सामने है। आरोपी पर पोक्सो एक एक्ट लगा और सुप्रीम कोर्ट का सीधा निर्देश है कि पोक्सो एक्ट लगने के बाद आपको तुरंत गिरफ्तार करना पड़ेगा। वो काम भी नहीं हुआ। उल्टा चूंकि प्रभावशाली लोग हैं, उन्होंने दबाव बनाकर बयान बदलवाया और जो खबरें आ रही कि अब वो एक्ट भी हट गया। लेकिन यौन शोषण के, यौन अत्याचार के और भी कई शिकायतें दर्ज है जो भारत के नए संविधान भवन जो अभी तक पूरा नहीं हुआ, वो कार्य अभी भी चल रहा है, लेकिन उसका जबरदस्ती उद्घाटन हो गया प्रधानमंत्री जी के द्वारा। और जब पहलवान बेटियां लोकतंत्र के उस मंदिर में आकर अपना न्याय मांगने के लिए उन्होंने कहा तो उनको घसीट के पीटा गया, कई तरह के आपराधिक मुकदमे दर्ज किए गए, हिरासत में लिए गए। तत्पश्चात जब समाज सामने आया तो उस वक्त भारत सरकार के गृह मंत्री ने पहलवानों को अपने पास बुलाया और उन्होंने कहा कि कानून अपना काम करेगा। अच्छी बात। फिर गृह मंत्री, खेल मंत्री ने बुलाया, तब एक सहमति बनी कि पंद्रह तारीख तक चार्जशीट जमा हो जाएगा। और एक कल खबर आई दिल्ली पुलिस के हवाले से कि अब दिल्ली पुलिस आरोपियों से सबूत मांग रहे हैं। यौन शोषण का, यौन अत्याचार का सबूत कोई कैसे दे सकता है? जिस प्रकार के आरोप लगे वो बहुत गंभीर थे। उसकी एफ I R में जो तथ्य है, क्या उसका कोई वीडियो रिकॉर्डिंग करवाता? तो हम उसका वीडियो रिकॉर्डिंग करवाएंगे क्या? मतलब अब सीधा सीधी जो फॉर्मूला चिन्मयानंद आसाराम बापू का, उस फॉर्मूला को भारतीय जनता पार्टी अपने पुलिस के माध्यम से लागू करवा रही है। क्या कोई महिला, कोई बेटी ऐसे आरोप लगाते हैं क्या? कितने मजबूर हुए होंगे, कितने मानसिक तौर पर प्रताड़ित हुए होंगे, तभी जाकर कोई कह सकता है कि मेरे साथ इस तरह की घटनाएं। हम जानते हैं भारतीय समाज में महिलाएं पिताजी के सामने तो छोड़ दीजिए, अपनी मां को भी बहुत मजबूरी में ही कुछ बातें बताती हैं। हम आप सबके घर की बेटियां हैं, हम लोगों ने भी जन्म लिया है। कितना जघन्य स्थिति है। मुझे तो लगता है कि दिल्ली पुलिस गर्त में जा चुकी है, मानसिक तौर पर भारतीय जनता पार्टी का गुलाम बन चुकी।
आप महिलाओं से पूछते हैं कि सबूत दो, जो प्रताड़ित है वो अपने प्रताड़ना का सबूत दे। उन्होंने तो नहीं कहा कि हमें मारा पीटा गया, तो चोट के निशान होते कि उस पर सबूत दे। मतलब पंद्रह तारीख को दिल्ली पुलिस क्या संदेश देना चाहती है ये बताना पड़ेगा। जिस देश में शक्ति रूपी देवी की पूजा होती है, विद्या रूपी देवी की पूजा होती है, समृद्धि रूपी देवी की पूजा होती है, उस देश में आज क्या स्थिति हो गई। भारतीय जनता पार्टी शासित सभी राज्यों में महिलाओं की क्या स्थिति किसी से छुपी हुई नहीं। और ये भारत सरकार का महिलाओं की क्या स्थिति किसी से छुपी हुई नहीं। और ये भारत सरकार का गृह मंत्रालय का आंकड़ा बताता है, एन सी आर बी का। हमको लगता है कि कल के समाचार के बाद माननीय गृह मंत्री जी को यह बात बता, आप लोग तो जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के चैनल के लोग हैं, आपने देखा कि एक गृह राज्य मंत्री का बेटा किस प्रकार से दिन के उजाले में किसानों पर गाड़ी चला देता है, उसका कुछ नहीं होता। जब सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन करती है तब जाकर एफ I R. ये तो भारतीय जनता पार्टी का स्थिति है।
हजारों लोग जो सोशल मीडिया में चल रहा है, जो बालासोर में घटना घटी, पांच हजार से भी ज्यादा लोगों की मृत्यु की आशंका जहां पर व्यक्त की जा रही है, वहां दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ में सिमट के रह गई। ये तो रक्ष, क्या कौन कवच आया था ना ट्रेन का, अब वो कवच अब महिला के लिए भी लाया जा रहा है कि उनके साथ एक्सीडेंट होते रहे, हादसे होते रहे, उनकी अस्मत लुटती रहे। यही एक कवच।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।